आजकल पेशेंट्स आती हैं, बहुत रेयर हैं, लेकिन ये पेशेंट्स मैंने देखे हैं ओपीडी में, इसलिए मैं इसके बारे में खुल के बात करना चाहूँगी क्योंकि काफ़ी लोग तो बोल ही नहीं पाते हैं और बहुत रेयर हैं जो आके बताते हैं और उनको इस चीज़ के लिए कोई ना कोई सोल्यूशन चाहिए। तो ये होता है लूज वजाइना। पेशेंट आके कहते हैं कि मैडम वजाइना बहुत लूज हो गया है तो सेक्सुअल सेटिस्फेक्शन की कमी आ रही है। तो हस्बैंड कहते हैं कि आप डॉक्टर को दिखाइए, अगर कुछ हो सकता है तो करवाना है। तो पेशेंट पूछना चाहती है कि क्या ऐसी कोई सर्जरी है या ऐसी कोई दवाई है जिससे कि वजाइना टाइट हो सके या उनको उनके पहले वाली वजाइना मिल पाए जो कि चाइल्ड बर्थ या बच्चा पैदा करने से पहले थी। तो मैं doctor Priya Meel Shivalik hospital से आपके अपने YouTube channel Shivalik multi speciality and neurotrauma centre पे इसके बारे में खुल के बात करेंगे। सबसे पहले वजाइना क्या है? वजाइना एक इनक्रेडिबली रेजिलिएंट और स्ट्रॉन्ग स्ट्रक्चर है जो कि बनी हुई होती है मांसपेशियों की और कुछ लेयर्स ऑफ टिश्यू होती हैं, कोशिकाएं होती हैं जिनके बीच में बहुत सारे इलास्टिक फाइबर्स होते हैं जो कि बने ही हैं स्ट्रेच होने के लिए और वापस नॉर्मल पोजीशन में आने के लिए। इसलिए अपन देखते हैं कि अगर बच्चा भी पैदा हो जाए तो वजाइना एक बार के लिए एक्सपैंड होती है, वापस से अपनी नॉर्मल स्ट्रक्चर में आ जाती है। लेकिन कुछ चीज़ें जो कि उसको वापस नॉर्मल स्ट्रक्चर में नहीं आने देती हैं, उसमें होता है एज या फिर आपके एक से ज़्यादा वजाइनल चाइल्ड बर्थ है, तो मतलब वजाइना के थ्रू आपके बच्चे पैदा हुए हैं जिसे अपन कहते हैं नॉर्मल डिलीवरी। अब अपन इन दो चीज़ों के बारे में बात करेंगे जिसके लिए वजाइनल इलास्टिसिटी लूज हो जाती है। सबसे पहला आता है एज। एज जैसे जैसे आप 40 को क्रॉस करने लगते हैं, जिसे अपन कहते हैं पेरीमेनोपोजल एज, इस एज में जाके क्या होता है कि ईस्ट्रोजन नाम का जो हार्मोन होता है उसका लेवल डाउन आता है। उस लेवल के डाउन आने की वजह से जो वजाइना की जो स्किन होती है उसकी इलास्टिसिटी कम होती है, दूसरा वो पतली होती है, तीसरा ड्राई यानी कि सूखी हो सकती है, और चौथा एसिडिक, जो कि नॉर्मली अपन बोलते हैं कि वजाइना का पीएच एसिडिक होना चाहिए, वो लेस एसिडिक होते हैं। तो ये जो सारे चेंजेस होते हैं ये पेरीमेनोपोजल एज में होते हैं जो कि 40 के बाद में होना शुरू हो जाते हैं। किसी की बॉडी में थोड़ा जल्दी हो सकते हैं, किसी की बॉडी में थोड़ा लेट भी हो सकते हैं, बट ये वो एज होती है जिसके अराउंड ये सारे चेंजेस एक लेडी अपने आप में महसूस करना शुरू करती है। उस दौरान आपको ज़्यादा हो सकता है ये लगे कि वजाइना बहुत ज़्यादा लूज हो गई है। ऐसा आपको धीरे धीरे पता चलता है क्योंकि बहुत ही स्लाइटली वीक होती है स्ट्रक्चर। दूसरा होता है वजाइनल चाइल्ड बर्थ, मतलब कि नॉर्मल डिलीवरी। अगर आपकी एक से ज़्यादा नॉर्मल डिलीवरी होती है तो जैसा कि नॉर्मल डिलीवरी में क्या होता है कि बच्चा पैसेज बनाता है वजाइना को स्ट्रेच करते हुए। इस टाइम पे वजाइनल मसल्स का स्ट्रेच होना बहुत ज़रूरी है। जैसा कि मैंने बताया कि उसके अंदर इलास्टिक फाइबर्स होते हैं, वो इलास्टिक फाइबर्स हेल्प करते हैं वजाइना को स्ट्रेच होने में। आपकी डिलीवरी के बाद में वजाइनल मसल्स जो होती हैं वो वापस से नॉर्मल पोजीशन में आना शुरू कर देती हैं, लेकिन अगर आपकी डिलीवरी एक से ज़्यादा हुई है तो हो सकता है कि वो फाइबर्स जो हैं इलास्टिक फाइबर्स, उनकी कुछ हद तक इलास्टिसिटी लूज हो जाए और वो वापस तो आए अपनी पोजीशन में, लेकिन एग्जैक्टली नॉर्मल पोजीशन जो कि आपकी डिलीवरी से पहले थी उसमें ना आ पाए। तो इस टाइम पे हो जाती है आपकी वजाइना लूज, जिसकी वजह से लेडीज़ परेशान रहती हैं क्योंकि हस्बैंड फुली सेटिस्फाइड नहीं रहते हैं, तो they want कि कुछ ऐसा हो जाए जिससे कि वापस ये चीज़ नॉर्मल हो सके। अब अपन आते हैं इसके ट्रीटमेंट पार्ट पे। तो देखिए, ऐसे कोई मेडिसिन नहीं आती है कि जिससे आप मेडिसिन गोली खाएंगे और आपकी वजाइना टाइट हो जाएगी। जी नहीं, आपको मूव ऑन करना है एक्सरसाइजेस पे। तो जो एक्सरसाइजेस होती हैं ये क्या करती हैं, आपके कोर मसल्स को टाइट करती हैं, जिसमें इंक्लूड होती है आपकी ब्लैडर यानी कि पेशाब की थैली की मसल, आपकी रेक्टम यानी कि लेट्रिन की थैली की मसल, आपकी आंत और आपका यूट्रस। जब आपकी मसल्स वीक हो जाती हैं या लूज हो जाती हैं तो आपको क्या-क्या सिम्टम्स फील हो सकते हैं कि आपका यूरिन एकदम से लीक हो गया है, बार-बार पेशाब जाने का मन करता है लेकिन जब पेशाब जाते हैं तो इतने अच्छे से पेशाब खुल के नहीं लग पाती है। तीसरा, आपको पेल्विक एरिया में दर्द रहता है और चौथा, आपको पेन होता है जब पेनिट्रेटिव इंटरकोर्स होता है तब। तो इन चीज़ों के लिए अपने को करनी है पेल्विक फ्लोर मसल की एक्सरसाइजेस। इसमें सबसे पहली आती है कीगल एक्सरसाइजेस। कीगल एक्सरसाइज आप अपनी बैक पे भी कर सकते हैं या आप अपोजिट पोजीशन में लेट के भी कर सकते हैं। इसमें क्या करना होता है कि जैसे आप लेट गए हैं, आपने दोनों पैरों को फोल्ड कर लिया है, तो आपको अपनी पेल्विक मसल्स को कॉन्ट्रैक्ट करना है, मतलब आपको सिकोड़ना है और उसको 10 सेकंड के लिए रखना है, 10 सेकंड बाद में रिलीज कर देना है। ऐसे करके आपको पूरे दिन में 3 सेट करने हैं, 10-10 के सेट वो होने चाहिए। दूसरी आती है पेल्विक टिल्ट एक्सरसाइज। इसमें आपको एक वॉल के अगेंस्ट खड़ा होना है, दीवार के अगेंस्ट खड़ा होना है, अपने शोल्डर्स को और अपने हिप्स को उस वॉल को अड़ाना है, फिर अपनी नाभि को अंदर की तरफ सिकोड़ना है और आपकी कमर उस टाइम दीवार के अड़नी चाहिए। ऐसा आपको वैसे ही जैसे मैंने कीगल्स बताई वैसे ही दिन में 3 बार करने हैं। नेक्स्ट आती है आपके वजाइनल कोन्स। वजाइनल कोन्स जब आप अपने डॉक्टर को दिखाएंगे तो आपको कुछ कंडीशंस ऐसी होती है जिसमें वजाइनल कोन्स भी एडवाइस किए जाते हैं। उसमें एक कोन शेप्ड में डिवाइस आती है जिसको आपको अपनी वजाइना में रखना होता है, फिर आपको अपनी वजाइना को स्क्वीज करना है ताकि आप उस कोन को वहाँ पे होल्ड रख सकें फॉर 5 मिनट्स, और ऐसा आपको दिन में 2 बार करना होता है। जब आप लाइटेस्ट कोन में सक्सेस हो जाते हैं तो आप उसके नेक्स्ट कोन पे जाते हैं जो कि अलग-अलग साइजेस में आते हैं। ये आप अपने डॉक्टर की एडवाइस के बाद में ही यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट आती है सर्जरी। सर्जरी पार्ट जो होती है इसको कहते हैं अपन Vaginal Tightening सर्जरी या वजाइनोप्लास्टी। ये 2 तरीके से हो सकती है। जैसा कि मैंने बताया कि चाइल्ड बर्थ के बाद में आपकी वजाइना लूज हो चुकी है तो उसके लिए अपन Vaginal Tightening करते हैं। एक होता है कि आपको कंजेनाइटली मतलब कि बचपन से ही आपकी वजाइना लूज है या फिर आपकी वजाइना है ही नहीं, जिसे अपन कहते हैं ब्लाइंड पाउच। कई बार पेशेंट के देखने पे लगता है या फिर जब उसके पीरियड्स की उम्र होती है तब उसको पीरियड्स नहीं आते हैं, तो उस टाइम पता चलता है चेकअप के दौरान कि इनको वजाइना नहीं है, अंदर बच्चादानी है, अंडाशय है, लेकिन वजाइना नहीं है। उसमें होती है वजाइनोप्लास्टी, जिसे कहते हैं रिकंस्ट्रक्टिव वजाइनोप्लास्टी, जो कि प्लास्टिक सर्जन का काम होता है, वो पूरी वजाइना बनाते हैं। तो ये अलग फील्ड है, लेकिन vaginal tightening surgeries can be done by gynaecologist. इसमें क्या होता है कि जो कि आपकी एक्स्ट्रा स्किन होती है उसे कट किया जाता है, जो भी आपके टिश्यूज होते हैं उनको वापस स्यूचर किया जाता है और जो वजाइना की जो ओपनिंग होती है उसे नैरो किया जाता है। इस सर्जरी के रिस्क क्या है? क्योंकि इसकी रिकवरी होगी तो रिकवरी के दौरान अगर आप सेक्स करते हैं तो उस दौरान आपको दर्द हो सकता है, डिस्पेरोनिया जिसे अपन कहते हैं। तो इसकी रिकवरी में किसी को कितना टाइम लगता है according to the body structure, according to age depend करता है। अगर आपकी एज कम है तो आपको जल्दी रिकवरी होगी और अगर आपकी एज ज़्यादा है तो आपकी रिकवरी में टाइम भी लग सकता है। नेक्स्ट होता है कि आपको सेंसेशन हो सकता है कम फील हो या फिर सुनपना भी आपको कभी कभार थोड़ा सा महसूस हो सकता है। लेकिन इसके फ़ायदे क्या हैं? जो कि आपके हस्बैंड सेक्सुअली सेटिस्फाइड नहीं थे, एक तो ये होगा कि सेक्सुअल सेटिस्फेक्शन बढ़ेगा, दूसरा आपका खुद का सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। अब नेक्स्ट आता है कि ये सर्जरी होने के बाद में भी क्या आपको वजाइनल कोन यूज़ करना है। ये डिपेंड करेगा कि आपकी सर्जरी कौन सी हुई है। अगर आपकी वजाइना बनाई गई है, जो कि मैंने बताया कि कंजेनाइटली वजाइना होती ही नहीं है, उस वजाइनोप्लास्टी में आपको इन कोन्स की ज़रूरत पड़ सकती है। लेकिन नॉर्मल जो Vaginal Tightening की सर्जरी होती है इसमें कोन्स की ज़रूरत नहीं पड़ती है। मेरे ख्याल से इस छुपे हुए टॉपिक पे आपको काफ़ी अच्छी जानकारी मिल गई होगी। काफ़ी पेशेंट्स को मैंने ऐसा देखा है जो ऐसे डरते डरते पूछती हैं कि पूछ लें क्या मैडम से, तो प्लीज़ आप खुल के अपने डॉक्टर से बात करिए। और इस Video से जितनी भी जानकारी आपको मिली, अगर आपको अच्छी लगी तो चैनल को फॉलो एंड सब्सक्राइब करिए। Thank you.